हेलो साथियों, नमस्कार सभी को, गुड मॉर्निंग। उम्मीद करते हैं सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे साठ हज़ार भर्तियों के बारे में। अब खुशखबरी कही जा सकती है कैंडिडेट्स के लिए, ग्रुप सी डी के साठ हज़ार सरकारी पदों की भर्ती जल्द पूरी करने के लिए मुख्यमंत्री खुद मैदान में आ चुके हैं। उन्होंने नई रणनीति बनाई है। मुख्यमंत्री साहब खुद नाराज़ हैं क्योंकि भर्ती प्रक्रिया में अभी तक तेज़ी नहीं हो पाई थी, इसलिए भर्ती न होने से नाराज़ है मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर। उन्होंने दो दिन पहले chairman Bhopal Singh Khandri, chief secretary Rajesh Khullar के साथ मुलाकात की थी और भर्ती प्रक्रिया में तेज़ी लाने के आदेश दिए थे। साथ में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को जल्दी से जल्दी रिजल्ट निकालने के लिए एडवोकेट जनरल को हाई कोर्ट में ज़ोरदार पैरवी करने के निर्देश दिए गए। और एक बड़ी संभावना ये भी है, सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के बगैर ग्रुप सी पदों का जो रिजल्ट है वो जारी हो सकता है, इसकी पूरी पूरी संभावना है। कुल मिलाकर लोकसभा से पहले साठ हज़ार पदों की भर्ती जल्दी से पूरा करने की जो रणनीति है वो सी एम ने बना ली है। और जल्दी ही उन्होंने एक बैठक ली थी एडवोकेट जनरल बलदेव राज महाजन और चीफ सेक्रेटरी उनके साथ, और साथ में ये भी कहा जल्दी से पैरवी करके मजबूती से इन केसों को निपटाया जाए ताकि साठ हज़ार पदों पर भर्ती का जो रास्ता है वो साफ हो जाए। इसके अलावा मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंद्रह बीस दिनों में बचे ग्रुपों का पेपर लेने के लिए भी कहा है। सी एम साहब ने जब पत्रकारों ने सवाल किया तो कहा कि पहले ग्रुप सी पदों का रिजल्ट आएगा। उन्होंने कहा ग्रुप सी के बचे हुए ग्रुपों का पेपर पंद्रह बीस दिनों में ले लिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा मीटिंग में आयोग से बचे हुए ग्रुपों के पेपर लेने का शेड्यूल पूछते हुए जल्दी से जल्दी पेपर लेने के लिए कहा गया है। तो साथियों, जल्दी ही अब पूरी पूरी उम्मीद है कि भर्तियां हो जाएगी लोकसभा से पहले। सोशल मीडिया के जरिए भी हालांकि उन्होंने दो हज़ार तेईस में ही इन पदों की भर्ती प्रक्रिया पूरी करने की बात कही थी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। लेकिन अब उम्मीद है जल्दी ही जो रिजल्ट है वो आ सकेगा। देखने वाली बात होगी दोस्तों। सबसे पहले उम्मीद है टी जी टी चौहत्तर सौ इकहत्तर का रिजल्ट आएगा। सात फरवरी को अगली सुनवाई दी गई है, कल सुनवाई नहीं हो पाई थी, छोटी डेट मिली है। उम्मीद करेंगे अर्जेंट हियरिंग लेकर H S S C पाँच नंबरों का जो मामला है वो सात फरवरी को ही निपटा देगी और उसके बाद रिजल्ट आने का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।